Hello everyone, welcome to our channel NCERT Teaching Zone. तो आज हम क्लास फर्स्ट की NCERT English book marigold की यूनिट नाइन का चैप्टर Anandi's Rainbow के क्वेश्चन आंसर करेंगे। पिछले वीडियो में हमने चैप्टर को एक्सप्लेन कर लिया है विथ वर्ड वर्ड मीनिंग। तो आज हम इसके क्वेश्चन आंसर और इसकी कंप्लीट worksheet करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's start. तो देखिए इसमें रीडिंग is fun, इसका पहला क्वेश्चन है, what did Anandi see outside her window. Anandi ने अपने विंडो के बाहर क्या देखा? तो क्या देखा था? Anandi saw a huge bright rainbow across a blue sky. तो आनंदी ने अपने घर के बाहर क्या देखा था? एक बड़ा ब्राइट चमकीला रेनबो देखा था। कहाँ? क्लियर ब्लू स्काई में, यानी कि बाहर साफ और ब्लू नीले आकाश में उसने एक बड़ा और चमकीला रेनबो देखा, यानी कि इंद्रधनुष देखा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, was she happy to see rainbow. Second question, क्या वो रेनबो देखने के बाद खुश थी? बिल्कुल खुश थी, क्योंकि उसने क्या रेनबो देखा तो वो खुशी के मारे दौड़ती हुई बाहर की तरफ दौड़ी। तो इसका आंसर हम लिखेंगे yes she was happy to see the rainbow. हाँ, वो रेनबो देखने के बाद बहुत खुश थी। अगला क्वेश्चन देखिए number third, what are the colours of rainbow. तो रेनबो के क्या क्या कलर्स होते हैं? मैंने आपको बताया था कि रेनबो सेवन कलर से मिलके बनता है। तो देखिए there are seven colours in the rainbow. Rainbow में सात कलर होते हैं। There are seven colour in the rainbow. तो सबसे पहला कलर होता है violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. तो ये सेवन कलर्स होते हैं हमारे रेनबो में। अब देखिए अगला है आपका let's talk में देखते हैं। Let's talk में देखिए पहला क्वेश्चन है, have you ever seen a rainbow. क्या आपने कभी इस रेनबो देखा है? मैंने तो रेनबो देखा है। अगर आपने भी रेनबो देखा है तो आप उसका आंसर लिख सकते हैं yes I have seen a rainbow. हाँ, मैंने भी रेनबो देखा है। अगर आपने रेनबो नहीं देखा है तो आप इसका आंसर नो भी कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, when do you see a rainbow in the when do you see a rainbow in the sky. When यानी कि आप स्काई में आसमान में रेनबो को कब देख सकते हैं, यानी कि हमेशा तो रेनबो नहीं निकलता है, उसका एक पर्टिकुलर टाइम होता है जब रेनबो इंद्रधनुष आकाश में दिखाई देता है। तो वो कौन सा समय होता है? देखिए वो होता है when we can see a rainbow in the clear sky after a rain. हम रेनबो को साफ आसमान में, यानी कि आसमान बिल्कुल साफ होना चाहिए और बारिश के जस्ट बाद, यानी कि जैसी बारिश ख़त्म होती है आसमान साफ होता है और जब सूरज की रोशनी उस पर पड़ती है तब हमें रेनबो दिखाई देता है, क्योंकि बारिश की बूंदें आकाश में रह जाती हैं और जब सूरज की रोशनी उन पर पड़ती है तो वो हमें कलरफुल यानी कि रंग बिरंगी लाइंस में हमें दिखने लगता है, जिसे हम रेनबो कहते हैं। तो उस समय हमें रेनबो दिखाई देता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब अगला देखिए लेट्स शेयर, तो आपको शेयर करना है। देखिए पहला देखिए go outside and look at the clouds, आपने बाहर जाना है और घर के बाहर जाके आपने देखना है किसको, look at the clouds, clouds देखना है। And what what shape do you see in the in the cloud, और आपने क्लाउड्स में कितनी टाइप की स्पेस देखी, यानी कितनी टाइप की शेप्स देखी, सॉरी शेप यानी कितने आकार आपको दिखाई देते हैं। आपने देखा होगा कि कोई राउंड शेप में दिखाई देता है, कोई आपको ओवल शेप में दिखाई देता है, ठीक है। तो ऐसे अलग अलग शेप में आपको क्या है क्लाउड्स दिखाई देते हैं, तो आपको उसमें कितनी शेप दिखाई देती हैं वो आपने बतानी है। अब देखिए come inside and draw the what you saw, और आपने जो कुछ देखा बाहर उसको अंदर आके ड्रॉ करिए, यानी कि आपने जो क्लाउड्स हैं वो किस शेप में देखे हैं तो आपको अंदर आके उन्हें ड्रॉ करना है। Now describe your drawing to your friends in your own language and then in English, और उसके बाद अपनी उस ड्राइंग को अपने फ्रेंड्स के साथ आपने डिस्क्राइब करना है कि आपने इसमें क्या क्या बनाया है, अब वो भी अपनी लैंग्वेज में, और उसके बाद आपको उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। अब देखिए अगला है से अलाउड। देखिए यहाँ पर कुछ आपको वर्ड दिए गए हैं जिनको आपने जोर जोर से पढ़ना है। देखिए पहला वर्ड है देखिए face, field, find, fly, foot, back, ball, bat, big, bout, lamp, leg, let, little, log, hat, have, her, house, house, hut. तो ये थे हमारे कुछ वर्ड। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए लेट्स डू, तो यहाँ पर आपने देखिए एक आपको पिक्चर्स दी गई है जिसको आपने क्या करना है, उसमें look at the picture below, circle the names of things that you can see in the picture. तो देखिए इस पिक्चर में आपको साइड में कुछ क्या गए हैं, कुछ वर्ड दिए गए हैं और इस पिक्चर में आपने वो चीज़ें ढूंढनी है और बताना है। अगर वो चीज़ें आपकी इस पिक्चर में आपको दिखाई देती है तो आपको उनको सर्कल करना है, अदरवाइज आपने छोड़ देना है। देखिए पहला वर्ड है हमारा अम्ब्रेला, तो अम्ब्रेला हमें दिख रही है। देखिए इस बच्चे ने अम्ब्रेला ले रखी है तो हम अम्ब्रेला हमको दिख रही है, इसलिए हम अम्ब्रेला को सर्कल कर लेंगे। सेकंड देखिए पडल, पडल क्या होते हैं, मिट्टी के छोटे सॉरी छोटे छोटे गड्ढे जिनमें पानी भर जाता है, पानी के छोटे छोटे गड्ढे। तो पडल्स इसमें हमें दिख रहे हैं। देखिए इसमें एक बच्चा कूद रहा है, तो यानी वो गड्ढों में ही कूद रहा है जहाँ पे पानी इकट्ठा हो रखा है, तो यहाँ पर हम पडल को भी सर्कल कर लेंगे। उसके बाद देखिए रेन ड्रॉप्स, रेन ड्रॉप्स यानी बारिश की बूंदें। ये देखिए बारिश की बूंदें भी हमें दिखाई दे रही हैं, तो हम रेन ड्रॉप्स को भी सर्कल कर लेंगे। अगला देखिए हाउस, हाउस भी पीछे बना हुआ है देखिए, तो हाउस को भी हम सर्कल कर लेंगे। उसके बाद है कैट, ये देखिए कैट दिखाई दे रही है तो कैट को सर्कल कर लिए। अगला है बोट, बोट देखिए यहाँ पे एक छोटी सी बोट दिखाई दे रही है पानी में, तो आप इस बोट को भी सर्कल करिएगा। उसके बाद मड, मड यानी कीचड़, कीचड़ भी दिखाई दे रहा है, ये भी देखिए। सन भी आ रहा है देखिए पीछे सूरज भी दिखाई दे रहा है, तो उसको भी सर्कल करेंगे। अब है रोजेस, रोजेस यहाँ कहीं नहीं दिख रहे, कहीं गुलाब के फूल दिख रहे हैं आपको? नहीं।
पॉट कोई बर्तन दिख रहा है? नहीं। और उसके बाद देखिए नेक्स्ट है मैट, आपको कहीं पर मैट दिख रही है? नहीं, कोई चटाई वगैरह नहीं दिख रही है। तो जो वर्ड नहीं दिख रहे हैं उनको हमने सर्कल नहीं करना, उनको हमने ऐसे ही छोड़ देना है। अब देखिए join the dots from A A to Z Z to and see what you can create. अब आपने देखिए यहाँ पे अल्फ़ाबेट दिए गए ए बी सी डी, तो आपने उन अल्फ़ाबेट को ज्वाइन करते हुए जाना है और आपने देखना है कि ये क्या बन रहा है। तो देखिए यहाँ से आपको ए से B C D E F G H I J K L M P Q R S O P Q R S T U V W X Y Z. तो ये देखिए आपके सामने क्या बन गई, एक बटरफ्लाई बन गई। तो आपने भी ऐसे ऐसी इन जॉइंट्स को, इन, इन डॉट्स को ज्वाइंट करना है। अगला, अगला देखिए, in the given space trace the rainbow and colour it. अब देखिए यहाँ पर देखिए आपने रेनबो को ये देखिए ट्रेस करना है यूँ, और उसके बाद आपको बताया था सेवन कलर होते हैं रेनबो में, तो आपको उन, उन, उन कलर्स को आपने यहाँ पर आपने ड्रॉ करना है। जैसे कि आपने सबसे पहले यहाँ पे वॉयलेट कलर करना है, फिर इंडिगो करना है, यहाँ पे वॉयलेट इंडिगो, फिर ऐसे आपने जो जो कलर आ रहे हैं आपके, आपके रेनबो में, आपको बताया था सेवन कलर का आपका रेनबो बनता है। उसके बाद क्या आता है देखिए ब्लू आएगा, फिर आपका ग्रीन आएगा, फिर येलो, फिर ऑरेंज और लास्ट में रेड आएगा। तो ऐसे आपने वो सारे कलर यहाँ पे कलर करने हैं इसमें। अब नीचे देखिए say aloud the names of the colours on the rainbow, उनके बाद सारे कलर्स के नेम बोलने। Let's right, तो आपने देखिए यहाँ पे कुछ लेटर्स दिए गए हैं एस टी यू वी, तो इन लेटर्स को आपने यहाँ पे ट्रेस करते हुए अपनी worksheet में इनको फिल करना है। अब देखिए सबसे लास्ट में लेट्स मेक अ रिडल, तो देखिए यूज एम और, और have in the blankets, in the blanks. देखिए यहाँ पर, यहाँ पर कुछ आपको सेंटेंस देखिए दिए गए हैं जिसमें हमने एम और हैव को फिल करना है। तो देखिए सबसे पहला I dash white in colour, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे I am, तो यहाँ पर आप एम का यूज़ करेंगे, I am white in colour. देखिए जो दिख रहा है वाइट कलर का है। I have H A V E, I have two eyes, I have four legs and short tail, and I have, इसमें भी हैव आएगा, I have wool on me, और लास्ट में आएगा व्हाट एम आई, और मैं क्या हूँ, मेरे, मैं I am white in colour, मैं उस कलर में सफ़ेद हूँ, और आई हैव टू आइज, मेरे पास दो आँखें हैं, I have four legs and a short tail, और मेरे पास चार टांगें हैं और एक छोटी सी पूंछ है, and I have wool on me, और मेरे ऊपर वूल यानी कि ऊन होती है।
एंड what I am, और मैं क्या हूँ आपको पता होना चाहिए। जो वाइट कलर की होती है जिससे हम ऊन लेते हैं उसका नाम क्या होता है, उसका देखिए आंसर भी लिखा है शीप, तो उसका आंसर होगा शीप, यानी कि मैं एक भेड़ हूँ। तो इसके साथ ही हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया Anandi's Rainbow. आई होप आपको चैप्टर पसंद आया होगा। अगर चैप्टर पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।